नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना खास पसंदीदा चैनल जिसमें हम बात करते हैं वास्तु की और वास्तु की वो अनसुलझी पहेलियाँ सुलझाते हैं जिनके बारे में आपके माइंड में सवाल आते रहते हैं एक के बाद एक। आज का सवाल बहुत ज़बरदस्त, आज के वीडियो में आपको बताऊंगा मैं एक टेढ़ी खीर। आप देख रहे हैं how to check directions. अब तक दिशाएं देखनी नहीं आई और जो थोड़ी बहुत आती थी वो भी भूल गए। किस चक्कर में? आपकी यही आंखें खोलने वाला वीडियो आपके सामने आएगा। हो सकता है आप भी वही गलती कर रहे हों जो नहीं करनी चाहिए। दिशाएं देखने में सबसे बड़ी भूल।
Dr Anand Bhardwaj यानी Vastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj और आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम। साथियों, कोई मेरा बुरा चाहता है, मेरा बुरा करता है, ये उसका कर्म। मैं किसका बुरा ना करूं, मैं किसी के बारे में बुरा ना सोचूं, यह मेरा धर्म। साथियों, जो गलती अनजाने में होती है वो गलती नहीं होती, लेकिन कुछ गलतियां हम क्या करते हैं कि एक गलती को सही प्रूव करने के लिए, जस्टिफाई करने के लिए और ये दिखाने के लिए लोगों को कि देखो हम बिल्कुल ठीक थे, कई बार हम दूसरी गलती करते हैं। और जब गलतियां दो होती हैं तो उनको, उनको जस्टिफाई करने के लिए तीसरी गलती करते हैं। एक श्रृंखला है, पूरी की पूरी चेन बन जाती है गलतियों की हमसे। साथियों, आज इसी पर मैं आपसे चर्चा करूंगा कि दिशाएं देखने में ट्विस्ट कहां पर आ गया। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि ये सारा सिलसिला जो है दिशाओं को ट्विस्ट करने का चला कहां से और कैसे आया। साथियों, ये जो वीडियो बना रहा हूं ना, इसके पीछे कारण क्या है कि पिछले कुछ दिन में मेरे पास भारत के अलग-अलग जगह से, साउथ से भी आया, गुवाहाटी से भी आया, जम्मू से, राजस्थान से और दिल्ली से भी मेरे पास ऐसे फ़ोन आने शुरू हुए कि सर आपके जो ग्रिड होते हैं ये स्क्वायर या रेक्टेंगुलर होते हैं या तिकोने होते हैं। साथियों, तिकोने ग्रिड तो मैंने ना कभी देखा, ना कभी सुना, ना कभी सोचा, लेकिन आज जो मैं आपके सामने एक चीज़ लाने वाला हूँ, इसको सुनने के बाद में हो सकता है कि आप भी हिल जाएंगे कि अरे ये क्या हुआ, क्या सीख लिया हमने, कहाँ से कहाँ चले गए। अब देखिए, आज का जो मेरा कार्यक्रम खास इसी के लिए, recent twist in Vastu, who crafted, who authenticated and who justified. वो कौन है जिसने कि वास्तु में ट्विस्ट कर दिया, वैदिक वास्तु को वेदों से हटाकर कौन कहाँ ले गया मुझे नहीं पता, लेकिन पिछले कुछ दिन में मेरे पास जो सवाल आने शुरू हुए उससे मुझे म-, ये मजबूरी हुई मेरे सामने कि मैं ऐसा वीडियो जरूर डा-, डालूं जिससे कम से कम लोगों को एनलाइटन तो कर दूं, मैं कम से कम उनको बता तो दूं, उनको जगा तो दूं कम से कम कि कहाँ गलती कहाँ हो रही है। साथियों, कुछ चीज़ें जो है ना अचानक कहीं से टपक पड़ती हैं बीच में। ये चीज़ भी आपके सामने जो आएगी, डायरेक्शंस के बारे में कितना बड़ा अनर्थ हो रहा है, कितना बड़ा अन्याय हो गया, ये आपके सामने आने वाला है।
अब देखिए साथियों, मैं आज आपका ध्यान कुछ ऐसे विषय की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं, आपको वहां लेके जाना चाहता हूं जहां पर आपको ये एहसास दिलाऊंगा कि कब किसने कैसे कब वैदिक विषय को, Vastu Shastra एक वैदिक विषय है, Vastu Shastra जैसे वैदिक विषय को कब बदल दिया, कब उसको किसी ने अपने लिए अपने हिसाब से जो है कैसे ढाल दिया, और ढालने के बाद क्या होगा कि उसके बाद में जो चीज़ सच होती है वो सच होती है, जो क्राफ्टेड होती है वो क्राफ्टेड होती है। एक ऐसा सिस्टम डेवलप हो गया है, मेरे पास फ़ोन आ रहे हैं बहुत सारे कि सर ऐसे होता है, वैसे सुना है हमने, ऐसे सुना है, हमने तो कभी पढ़ा नहीं कि ऐसा हो रहा है जो आजकल दिखाई पड़ रहा है। साथियों, कहीं आप भी तो उस चक्कर में फंसने वाले नहीं हैं। आज जो चेंजेस मेरे सामने आ रहे हैं वो चेंजेस कोई बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आपने उस लाइन पर चलकर अगर आपने Vastu Shastra की कंसल्टेंसी शुरू कर दी है या अपने घर का नक्शा खुद अपने लिए, अपने फ्लैट का, अपने प्लॉट का अगर आपने नक्शा उसके हिसाब से बना लिया है जिसकी बात मैं आज कर रहा हूं, तो साथियों हो सकता है कि आप भी बहुत बड़े धर्म संकट में फंस जाएंगे। क्यों? हो सकता है कि आपका जो क्लाइंट है जिसको आप एडवाइस करना जा रहे हैं, हो सकता है कि उसकी जो बेसिक बातें हों उसका ही जवाब आपके पास ना हो। क्यों? क्योंकि आपने एक, एक ऐसा तरीका अपना लिया है जो तरीका आगे चल के आपको फंसाएगा और आपके पास कोई लॉजिक नहीं होगा, आप प्रूव नहीं कर पाएंगे, अपनी बातों में अपने आप ही फंस जाएंगे। अब देखिए कि एक बहुत पहले से बिल्कुल ठीक चल रहा था Vastu Shastra, ग्रिड सिस्टम था, एक चौरस होता था, स्क्वायर है, रेक्टेंगुलर जैसे ही प्लॉट होते थे बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा था, उसमें कोई समस्या कहीं से कहीं तक नहीं थी। लेकिन अचानक एक चक्र आया बीच में, विष्णु चक्र, महेश चक्र, पता नहीं कैसे कैसे किस किस नाम से चक्र आया, और उस चक्र ने आने के बाद सबका सब मामला गड़बड़ कर दिया। और उसने इतना गड़बड़ किया कि जवाब देते नहीं बन रहा है उन वास्तुशास्त्रियों से जो कि उसको अपना के चले हैं, गलत रास्ते पर चले, और उन्होंने सीख ऐसा लिया। अब क्योंकि सिखाने वाले ने सिखाया तो सीखने वाले ने सीख लिया, शिष्य ने सीख लिया। तो अब क्या हो रहा है इसके बाद में नक्शों के ऊपर एक चक्र का जाल फैलता जा रहा है। एक चक्र मेरे सामने कुछ दिन से आना शुरू हुआ, नाम पता नहीं कितने हैं, बहुत नाम है, दसियों नाम है उसके, जिस जिसने बनाया उसने अपना ही बता दिया और अपना नाम रख दिया। तो ये जो चक्र है ये आगे चल के ये जो चक्र का मकड़ जाल है इसमें आप फंसने वाले हैं। अब देखिए कि स्क्वायर प्लॉट का जो शेप होती है वो बहुत अच्छी होती है, आपने पढ़ा भी है, देखा भी है, शास्त्र भी कहते हैं, किताबों में लिखा है। स्क्वायर शेप जो है वास्तु के अनुसार बिल्कुल परफेक्ट शेप होती है और ऐसा ही प्लॉट होना चाहिए, भवन ऐसा ही होना चाहिए, मकान ऐसी हो, विला भी ऐसा हो, आपका कोई भी भूखंड स्क्वायर होना चाहिए। जब तक स्क्वायर प्लॉट है आपके सामने साथियों, तब तक सबका सफ़र बहुत सुहाना, कहीं कोई समस्या नहीं, कहीं कोई सवाल नहीं, कहीं कोई क्वेश्चन मार्क आपके सामने नहीं आया। देखिए ध्यान से देखना इस वीडियो को आखिर तक, मैं आपको उस पॉइंट पर लेकर जा रहा हूं जहां पर आपको आपकी गलती का एहसास दिलाऊंगा मैं। इसके बाद स्क्वायर, इस स्क्वायर में आपको, आपने एक बात पढ़ी है, बहुत बार देखी है, आप ऐसा करिए 10, 20, 50, 100, 200 बुक्स उठा के देखो जो पिछले 50 साल में छपी हैं Vastu Shastra पर। आपको हर जगह पर जो मिलेगा ग्रिड सिस्टम मिलेगा, nine into nine, eight into eight, मतलब जैसे कि मान, मान लीजिए पाँच गुणा पाँच को बोलते हैं पच्चीस हो गया, पच्चीस के बाद छत्तीस हो गया, थर्टी सिक्स हो गया, फिर सात गुणा सात फोर्टी नाइन हो गया, आठ गुणा आठ चौंसठ, जो कि मंदिरों के लिए यूज़ करते हैं हमेशा, और उसके बाद में घरों के लिए आमतौर पर नाइन इंटू नाइन का ग्रिड यूज़ करते हैं, इक्यासी ग्रिड्स होते हैं। ये भी मैंने कोई खास बात नहीं बताई, आप सोचेंगे भारद्वाज जी इसमें क्या खास बात बता दी, ये तो पता ही है हमें। जी हाँ, आपको पता है। स्क्वायर प्लॉट, स्क्वायर प्लॉट के अंदर जो है नाइन इंटू नाइन का ग्रिड इसमें लगे हुए, बहुत आसान तरीका। ऐसे में तो हमारा बहुत अच्छा बच जाएगा प्लॉट, मकान, दुकान, फ्लैट जो भी बनाएंगे बहुत अच्छा बनेगा। इसके बाद वास्तु में आपको पता है कि जो अनुपात होता है, जो रेशियो होता है, वो वन is to one, एक और एक का, जिसको बोलते हैं प्रॉपर जो वर्गाकार होता है, स्क्वायर होता है, वो शेप सबसे अच्छी मानी जाती है Vastu Shastra में, क्योंकि उसमें जो एनर्जी चलती है वो बहुत अच्छी होकर चलती है। मैंने आपको पिछली, अब से एक महीना पहले मैंने आपको बताया था कि उसमें एनर्जी कैसे चलती है, और बताया था साइंटिफिकली, लॉजिकली, और साथ में मैथमेटिक्स का भी मैंने सहारा लिया था कि किस तरह से जो है एनर्जी थक जाती है, कैसे चलती है। अब ये देखिए कि रेशो हमारा वन इज टू वन का, एक और एक का रेशो हमारा बिल्कुल ठीक है साथियों, इसमें कोई समस्या नहीं, बहुत अच्छा। लेकिन कभी कभी प्लॉट बड़े होते हैं, उसके बाद प्लॉट जो है डबल हो गया, तो वन इज टू वन, एक और एक का अनुपात, उसके बाद एक और दो का अनुपात, और मैक्सिमम जो होता है one is to two point five, एक और ढाई का अनुपात Vastu Shastra के अनुसार आखिरी है। इसके बाद अगर प्लॉट लंबा होगा तो उसको क्या कहेंगे, उसके बाद प्लॉट को बोलेंगे हम लंबोतरा प्लॉट। अब देखिए ये रेशो हो गया, इससे जो है, इससे जो लंबा होता है, जो भी भूखंड लंबा होता है उसमें Vastu Shastra सिफारिश नहीं करता। इलाज होते हैं, रेमेडी होती है, कितने लंबे से लंबे प्लॉट होते हैं, बड़े बड़े लंबे प्लॉट मेरे सामने आते हैं। अभी रिसेंटली मेरे सामने एक प्लॉट आया था साथियों, वो क्या है कि तीन चार भाई थे, एक साथ बड़ा प्लॉट लिया उन्होंने, उस प्लॉट के उन्होंने हिस्से किए, फिर उसका जो पीछे वाला जो प्लॉट था वो भी किसी और का था, उसके भी हिस्से हुए, तो एक गली आगे एक गली पीछे, तो वो जो प्लॉट था साथियों वो 10 फीट बाई 200 फीट का हो गया, क्योंकि फ्रंट से भी उसका बंटवारा हुआ, चार पांच भाइयों ने बांटा, पीछे से भी बांटा, और जब उसको दो गलियों को आपस में जोड़ दिया उन्होंने, लंबा कर लिया आपने उसको, कॉमर्शियल जगह थी, दुकान है, अभी भी है वो, लोहे का काम करता है वो, तो वहाँ पर जो उसका भवन, उसका भूखंड था वो 10 फीट बाई 200 फीट का हो गया। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं। सब कुछ ठीक चल रहा था, यहाँ तक कोई समस्या नहीं चल रही थी, बहुत बढ़िया चल रहा था, वास्तु कंसल्टेंसी चल रही थी, नाइन इंटू नाइन के ग्रिड। मैं देखो बार बार इस शब्द को रिपीट कर रहा हूँ साथियों, ये वीडियो आपकी आंखें खोलने वाला है। और जहाँ जहाँ पर मेरा लेक्चर हुआ है पिछले तीन महीने के अंदर, वहाँ पर मैंने ये मान के चलना कि जिसने भी देखा, सबने रिकॉर्डिंग करी, रिकॉर्डिंग करने के बाद कहता सर आज आपने हमारी आंखें खोल दी, हम तो कहीं और चल पड़े थे, रास्ता बदल दिया था और आगे चल के हमारे सामने कांटे आते, गड्ढे आते हैं, फंस जाते सर, आपने हमें निकाल दिया, वहाँ से बचा दिया। नाइन इंटू नाइन का ग्रिड, नौ गुणा नौ का जो ग्रिड है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बहुत अच्छा चलता है। Vastu Shastra में शुरू से जो कल्पना हुई है इसमें, क्यों? क्योंकि जो है इक्यासी जो ग्रिड होते हैं, हर ग्रिड में किसी ना किसी देवी देवता का निवास होता है, ऐसा मानते हैं। उसी को कहते हैं जो देवी देवता होते हैं, होते या नहीं होते हैं वो तो दूसरी बात है, पर हर जगह पर एक एनर्जी होती है, एक ऊर्जा केंद्र होता है, एक, एक वहाँ पर कोई ना कोई ऐसी अच्छी एनर्जी होती है जो कि हमें वहाँ पर कुछ ना कुछ देती है। देवता कभी नेगेटिव नहीं हुआ करते, दिशाएं भी कभी नेगेटिव नहीं होती। इसके बाद में नक्शों में क्या हुआ, जो जितने भी नक्शे हमारे सामने आने शुरू हुए, कोई समस्या नहीं, तभी अचानक दिखने लगता है एक गोल चक्र। साथियों, एक गोल चक्र आ गया बीच में, जिसको मैंने बोला विष्णु चक्र और महेश चक्र और कौन कौन से चक्र थे, सुपर चक्र भी नाम मैंने सुना था। तो इस चक्र बीच में आया, मुझे नहीं पता किसने बनाया, क्यों बनाया, कब बनाया, लेकिन हाँ वो उसको जब मेरे सामने आने शुरू हुए तो मैंने जब बताया हर क्लाइंट को, तो हंड्रेड परसेंट क्लाइंट ने कहा हाँ सर ये तो गलत था। अब देखिए ये चक्र जो है ये फैलता चला जाता है किसी महामारी की तरह, महामारी की तरह फैलता चला जाता है ये जो चक्र है। देखिए इसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। ये जो महामारी वर्ड है ना, ये महामारी इसलिए कह रहा हूं मैं क्योंकि आगे चल के ये आपके सामने बहुत ज़्यादा विकट समस्या खड़ी करेगी। What is this, क्या है ये? ये है वो चक्र जिसने कि बहुत से लोगों को, मुझे नहीं, मैं तो चलो मैं तो सुलझा हुआ Vastu Consultant हूँ, मैच्योर्ड हूँ, मैं पूरी तरह से सीजन हूँ, एक्सपीरियंस भी है, एजुकेशन सब कुछ है मेरे पास, लेकिन उन वास्तु वालों को जो उन्होंने अभी कल परसों वास्तु शुरू किया है उनको चक्कर में डाल दिया इस चक्कर ने। ये जो चक्र है, what is this, may solve the purpose in square plot. अब देखिए ये जो चक्र बना एक स्क्वायर प्लॉट में, इसने समस्या हल कर दी, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसके हिसाब से मकान बनाए, कोई समस्या नहीं है, बन जाएगा। अब हम बात करते हैं खास तरह के गोला चक्र के, जो कि ब्लैक एंड व्हाइट में भी होता है, कलर भी होता है, कई तरह के कलर में आना शुरू हो गया। और ये जो है, जो आर्किटेक्ट लोग हैं उन्होंने इसको सुपर इम्पोज भी करना शुरू कर दिया। नक्शा लेते हैं फ्लैट का, अपार्टमेंट का, कोठी का, उसके ऊपर उसको सुपर इम्पोज करते हैं, उसके ऊपर रखते हैं, रखने के बाद में फिर दिशाएं निकालते हैं, सोलह दिशाएं, बत्तीस दिशाएं, चौंसठ दिशाएं, यहाँ तक कि मैंने एक सौ अट्ठाईस भी देख ली दिशाएं किसने निकाली हुई थी। अब आते हैं आगे, ब्रह्म चक्र, विष्णु चक्र, पता नहीं क्या क्या नाम उन्होंने इसको दे दिए। आप देखिए ये, ये सब नाम जो है कई तरह के नाम उसको दे दिए। अब यहाँ तक ठीक है, बिल्कुल आराम से यहाँ तक हमें गो, जो गोल चक्कर है इससे कोई समस्या नहीं साथियों, ये गोल चक्कर हमारा कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं आ रही इससे। अब यहाँ इसके बाद में क्या हुआ कि ये आपको पता चला कि हमें जो है ना, ये जो स्क्वायर प्लॉट हैं जिसको कहते हैं वर्गाकार प्लॉट, साथियों जब ये आपको एहसास होगा कि स्क्वायर प्लॉट तो है ही नहीं, मिलना ही नहीं आपको, बहुत पहले कभी होते होंगे या कभी गांव में आप काट लेंगे स्क्वायर तो काट लेंगे, अदरवाइज जितनी अथॉरिटी हैं सभी शहरों के अंदर जितने भी प्लॉट मिलेंगे, जितने भी भूखंड मिलेंगे आपको, फ्लैट मिलेंगे, विला मिलेंगे, जो कुछ भी मिलेंगे, फैक्ट्री का प्लॉट मिलेगा, साथियों मुझे लगता नहीं कि कोई कोई भी आपको जो है प्लॉट ऐसा स्क्वायर मिल जाएगा जो कि वर्गाकार हो। जब वर्गाकार आपको जो है प्लॉट नहीं मिलेगा तब फिर जब चिपकाएंगे इस गोलाकार को, इस चक्कर को चिपकाएंगे, तब क्या हाल होने वाला आपका, वो मैं आपसे शेयर करता हूं। अब ये देखिए, also may be okay but no chance of getting, ऐसा तो आपको जो है प्लॉट भूखंड आपको मिलना ही नहीं है। तब क्या करेंगे, अब मिलेंगे कैसे आपको, आयताकार मिलेंगे, रेक्टेंगुलर प्लॉट मिलेंगे। आपको पता है, मेरा क्या बताना, आपको पता है, ये आपके सामने आ रहे होंगे, हर प्लॉट आपके सामने जो है रेक्टेंगुलर आता है। कोई बाई चांस से भूला भटका एक हज़ार में अगर एक आता होगा आपके सामने तो चौरस आ जाता होगा, जिसको वर्गाकार कहते हैं। साथियों पुराने समय में खास तरीके से जो राजस्थान की हवेलियाँ हैं वहाँ पर जो है स्क्वायर प्लॉट हुआ करते थे, चारों तरफ कमरे होते थे, बीच में चौक हुआ करता था। जब किसी के पास ज़्यादा पैसा आता था, बड़ा आदमी मजाया करता था, वो प्लॉट को लंबा नहीं किया करता था, वो एक चौक साथ में और जोड़ लिया करता था। और ये कहते थे वहाँ पर, सर ये बड़ा आदमी है, इसके पास दो चौक की हवेली है, ये बहुत बड़ा आदमी है, इसके पास तीन चौक की हवेली है। तो वो चौक बनते चले जाया करते थे, चा, चारों तरफ के जो है जो वर्गाकार चौक होते थे वो बनते चले जाया करते थे। सेंटर में खाली होता था, ब्रह्मस्थान खाली हुआ करता था हवा के लिए, और चारों तरफ कमरे बनते थे। वहाँ तक रहा बस। उसके बाद में आज के हम हम बात कर रहे हैं आज की, आज के मतलब अभी जो है पिछले 10 20 30 40 50 साल में जो चेंजेस हुए हैं उसकी बात कर रहा हूँ मैं। अब आपको वर्गाकार नहीं मिलेगा, आपको पूरी तरह से जो वर्गाकार प्लॉट है कोई भी मिलने की संभावना नहीं है। ये देखिए, मिलेगा ही नहीं, हो ही नहीं सकते, मिल ही नहीं सकते आपको। ठीक है, तो आप क्या करेंगे जब मिलेंगे नहीं तो कैसे मिलेंगे आपको, ये भी तो देखिए। फिर what happen to the facing. अब देखिए, अब यहाँ पर जो हमें भूखंड मिला, देखिए यहाँ पर क्या हाल हो गया हमारा। एक प्लॉट तो हमें मिला था स्क्वायर, पहले मिलने बंद हो गए, है ही नहीं। अब मिला हमें रेक्टेंगुलर, ऐसा ही मिलेगा आपको भी, आपको भी ऐसे प्लॉट मिलेंगे। और जब उसमें दिशाएं कोने में गईं, जब डायरेक्शंस हमारी ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कोने में चली गई, तब क्या हुआ, आप जब 81 ग्रिड की बात करते थे साथियों, हर ग्रिड का जो एरिया होता था बराबर होता था, और जो उसमें जो पांच दिशाएं बनाया करते थे, हम ईशान कोण बनाते थे, अग्नि बनाते थे, वायु बनाते थे, भूमि बनाया करते थे, साथ में आकाश बनाया करते थे, उन सबका क्षेत्रफल, उन सबका एरिया बराबर हुआ करता था, क्योंकि हर जगह पर जितने देवी देवता ईशान कोण में हैं उतने ही अग्नि कोण में हैं, उतने ही हमारे वायु कोण में रहते हैं, उतने ही हमारे जो है भूमि तत्व में रहते हैं, उतने ही ब्रह्मस्थान में रहते हैं। ये सिद्धांत कहता है।
हम ये नहीं कर सकते कि हम जो है दस बीस देवताओं को थोड़ा सा स्थान दे दें और दस बीस को इतना बड़ा स्थान दे दें, ये नहीं कर सकते हम। हमेशा एरिया बराबर होना चाहिए। Vastu Shastra कहता है सिद्धांत के हिसाब से हर ग्रिड का एरिया बराबर और हर दिशा का एरिया बराबर, हर जितने भी उप दिशा होती है सबका एरिया बराबर होना चाहिए, तभी हम जस्टिफाई कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर सकते। ये जो देख रहे हैं आप भूखंड, इस भूखंड में आपने क्या देखा, इसमें समस्या क्या आ गई कि आप देख रहे हैं इसमें जो नार्थ-ईस्ट है ना, ये देखिए, ये जो है ना जो नार्थ-ईस्ट है, जो उत्तर पूरब है, इसका जो एरिया आपने देखा, ईशान कोण इसको हम कहते हैं, ईशान कोण है ये हमारा ईशान कोण, ईशान कोण, इसमें ये आ जाता है हमारा पूर्व और ये आ जाता है हमारा उत्तर, राइट। ये हमारा आ जाता है दक्षिण और ये हमारा आ जाता है पश्चिम। ऐसे में क्या हो रहा है, मैं जो कहना चाह रहा हूं, अब अनजस्टिफाई कैसे हुआ? अनजस्टिफाइड इसलिए हो गया क्योंकि देखिए ईशान कोण का एरिया इतना है और आपका जो ये जो दूसरा एरिया बनता है आपका साउथ-ईस्ट, जो आग्नेय कोण बनता है, उसका एरिया इतना सा मिला आपको। ये देखिए इतना एरिया आपको, ये आपको मिलता है आग्नेय कोण का। आग्नेय कोण हो गया हमारा साउथ-ईस्ट। ये एरिया कम है और ये एरिया बहुत बड़ा है। देखिए इसका एरिया बड़ा है, इसका एरिया छोटा है। इसका मतलब जब प्लॉट लंबा हो जाएगा तो आप इनको बराबर प्रूव नहीं, बराबर बना ही नहीं सकते, आप जस्टिफाई कर ही नहीं सकते। और इसके बाद में क्या हुआ, नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखाऊंगा मैं एक्सट्रीम केस। ये एक्सट्रीम केस है। अब आंखें खुलेंगी आपकी। अब तक आप जो है वहां तक समझने शुरू, आपने समझ लिया होगा कि भारद्वाज जी क्या कहना चाहते हैं, आपने वो समझना शुरू कर दिया और आपको धीरे धीरे जो आपने गलत सीखा और गलत पढ़ा उसका भी आपको एहसास होना शुरू हो गया। इस वीडियो के अंत में आपको मैं प्रूव कर दूंगा कि आपने जो है अगर इस लाइन पर चलेंगे तो आगे चल के आप फंसने वाले हैं बहुत बुरे। ये देखिए इसमें भी हुआ, इसमें भी क्या हुआ कि आप देख रहे हैं कि ईशान कोण, ये देखिए इतना बड़ा एरिया जो है हमारे सामने ईशान कोण का आ गया, राइट। और ये जो एरिया है हमारे पास, ये हमारा ये वायु कोण का आ गया, ठीक है। और ये हमारा, ये सॉरी, ये हमारा आ गया साउथ-ईस्ट का आ गया, ये हमारा अग्नि कोण आ गया, आग्नेय कोण आ गया, और ये हमारा वायु कोण आ गया इधर। तो वायु कोण और अग्नि कोण घटते चले गए, प्लॉट लंबा होता चला गया और एरिया जो है साइड की दिशाओं का कम होता चला गया। अब देखिए ये जो है आप देख रहे हैं कि जो साउथ, ये जो साउथ-वेस्ट था, साउथ-वेस्ट को कितना बड़ा मिला, इसको कितना बड़ा प्रसाद दे दिया हमने।
इसको इतना बड़ा एरिया दे दिया हमने। इसी तरह से हमने जो है नॉर्थ ईस्ट को इतना बड़ा एरिया दे दिया। अब देखिए जैसे जैसे प्लॉट लंबा होता जा रहा है वैसे वैसे आपके सामने समस्या आती जा रही है और बहुत सारे सवाल, बहुत सारे प्रश्न चिन्ह आपके जो है काम पे लगते जा रहे हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। बराबर तो हो ही नहीं सकता, इसमें कैसे हो गया, तो लंबोतरा प्लॉट हो गया ना, इसमें एरिया कैसे बराबर। हमें ही जस्टिफाई करना है कि हमने जितने देवी देवता यहाँ रहते हैं, साउथ ईस्ट में आग्नेय कोण में रहते हैं, उतने ही नॉर्थ ईस्ट में रहते हैं, उतने ही ईशान कोण में रहते हैं और उतने ही रहते हैं हमारे साउथ-वेस्ट में। सबको एरिया बराबर देना होता है। ये कभी नहीं कर सकते कि हमने कुछ को जो है, जैसे पहले कहा था कि कुछ को हमने थोड़ा सा एरिया दे दिया, कुछ को हमने इतना बड़ा एरिया दे दिया। साथियों ये तो हम गलती कर रहे हैं बहुत बड़ी। दूसरी बात, एक बात और समझ लेना, शास्त्र तो क्या कहते हैं, एक आम आदमी भी जानता है इस बात को, कभी भी किसी भी प्लॉट के किसी भी भूखंड की एक भुजा के ऊपर दो दिशाएँ नहीं हो सकती, बिल्कुल नहीं हो सकती। एक ही भुजा के ऊपर दो दिशाएँ नहीं होंगी। जब सोचिए, जब भुजाएँ चार हैं, जब भगवान ने भुजाएँ चार बनाई हैं आयताकार प्लॉट की, तो उसके अंदर जो है आप ये मान के चलिए कि ये कैसे हो सकता है भुजाएँ चार और दिशाएँ जो है दो ही जगह चिपक जाएं। ये देखिए, फिर से देखिए इस जगह को, ये देखिए दो दिशाएँ यहाँ चिपक के रह गईं और दो दिशाएँ यहाँ चिपक के रह गईं, जबकि प्लॉट की भुजाएँ तो चार है ना। देखिए वन टू थ्री फोर, इस प्लॉट की भूखंड की भुजाएँ तो चार है ना, हर प्लॉट की चार ही होती है मोस्टली, वैसे तो और भी होते हैं, तिकोने भी होते हैं, गोल भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर ठीक है। तो वो एक्सेप्शन है, exception can not be defined as example, वो एग्जाम्पल नहीं है, एक्सेप्शन है, बाई चांस कोई मिलता है हज़ारों में से। अब देखिए ये दो जगह पर ए, एक मतलब एक भुजा के ऊपर दो दिशाएँ आ गई। साथियों आप मेरे साथ में सहमत हो रहे होंगे ज़रूर कि हाँ भारद्वाज जी बिल्कुल सही लाइन पर जा रहे हैं और आंखें खोल रहे हैं हमारी। इसके बाद अब क्या हो रहा है साथियों, कभी भी किसी भी एक भुजा के ऊपर दो दिशाएं हो नहीं सकती। वो जैसे मैंने आपको बताया था, ये नहीं कि अपना जो है कोई ऐसा हो नहीं सकता कि मतलब कोई भी प्लॉट जो है दो दिशाएं एक तरफ फेस कर रही हैं और बाकी जो है दिशा, बाकी भुजाएं कहीं और कहीं और फेस कर रही हैं, ये नहीं हो सकता। फिर तो फिर घूमी दिशाओं में इसका क्या, जब सीधे प्लॉट के ऊपर जो है समस्या आ जाती है तो फिर घूमे प्लॉट के ऊपर क्या क्या हालत होगी, जरा सोचिए। ये अब ये देखिए, ये, ये फिर ये सिस्टम तो उस, उस, उसके ऊपर भी ऐसी जो शेप होती है जिसकी जो बिल्कुल proper north east south west directions के ऊपर अगर फेस करता हो तब भी समस्या आएगी, तब और इसमें घूमे में तो आ ही रही है। अब देखिए ब्लंडर हो गया, स्ट्रेट प्लॉट, ये देखिए ये चीज़ें आपकी आंखें खोलेगा। ये वो वीडियो, वो ये वो स्लाइड है जिस स्लाइड ने आपको, आप सो, आपको सोचने के लिए मजबूर कर दिया कि आपने जो सीखा, सिखाया, पढ़ाया, क्या पढ़ाया। देखिए इसमें क्या हो रहा है, ये एक प्लॉट है, एक भूखंड है साथियों। इस भूखंड में क्या हो रहा है कि इस भूखंड में भी आपने वही लगाया, हमने वही विष्णु चक्र, कौन सा चक्र था वो, गोला चक्र, वो हमने लगा दिया सेंटर में। प्लॉट है हमारा लंबोतरा, अब जो प्लॉट लंबा है तब उसमें क्या हो रहा है, देखिए इसमें वही चक्र लेकर आए, इस चक्कर ने बताया कि हमारा यहाँ पे नॉर्थ आ गया, मान लेता हूँ, राइट, इसको बताया इसने नॉर्थ, इसको बताया साउथ। मैं गलत तो नहीं हूँ, आपका दिल कह रहा होगा। साथियों जब हम कोई बात करते हैं ना तो हमें समझना और समझाना जरूरी होता है। अकलमंद बुद्धिमान वो लोग होते हैं, या तो मैं आपको अपनी बात से कन्विंस कर दूं या आपकी बात से कन्विंस हो जाऊं। अगर झगड़ते हैं इसका मतलब दोनों ही बेवकूफ़ है। अब देखिए नॉर्थ और साउथ ऐसे हो गया, इसके बाद में जो है ईस्ट यहाँ पर आया, वेस्ट यहाँ पर आया। अब देखिए इसका नैऋत्य कोण कहाँ गया, मैं सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, मैंने भी बनाया हुआ है, सवाल आपसे पूछ रहा हूँ कि इसका नैऋत्य कोण कहाँ गया, साउथ वेस्ट कहाँ गया, दक्षिण पश्चिम कहाँ गया। आपका दिल तो कहता होगा साथियों, आप अपने दिल में झांक के देखना, सच अपने दिल से पूछना, दिल की आवाज़ सुनना, आपका दिल तो कहता होगा कि इसका जो नैऋत्य कोण है वो ये है, यही कहता ना आपका दिल कि इसका जो साउथ वेस्ट है वो ये है, ये है, नैऋत्य कोण ये है। लेकिन ये चक्र महाराज जी ने क्या करा, ये जो चक्र महाराज हैं जो कि सुपर इम्पोज कर रहे हैं आजकल, लोग ड्राइंग के ऊपर लगा रहे हैं, चिपका रहे हैं, उसने क्या किया, उसने अन्यायपूर्ण कर दिया, अनर्थ कर दिया बहुत बड़ा। क्या अनर्थ किया आप देखिए, इसने कह दिया साउथ वेस्ट ये है भाई साहब, इसने ये बता दिया ये साउथ वेस्ट है। आपका दिल कहता है क्या, क्या ये साउथ वेस्ट हो सकता है? लेकिन क्योंकि आपने सुपर इम्पोज किया हुआ है, जब सुपर इम्पोज करेंगे तो आपके सामने ये आएगा ही आएगा, और ये इसको हम कहते हैं, ये है ब्लंडर, बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया। Straight plot on cardinal directions, इसके ऊपर भी अब आप ये जो चक्र का प्रयोग करते हैं, ये जो आपने जो सुपर इम्पोज करते हैं चक्र को, ये आप कितना ठीक करते हैं, कितना गलत करते हैं, निर्णय आपने करना है। भारद्वाज होता कौन है बताने वाला, मैं कौन हूँ बताने वाला। लेकिन मेरे सामने आया और मुझे लगा, मैंने क्लाइंट से बोला कि आपका दिल क्या कहता है, सर गलत है। जिससे पूछा उसने बोला सर गलत है, मैं इससे कन्विंस नहीं हो रहा हूँ। जब इतने लोग कन्विंस नहीं हो रहे हैं तो साथियों आप कन्विंस क्यों कर रहे हैं? अगर आपका दिल कहता है आप Vastu Consultant हैं या अपने घर के लिए वास्तु कर रहे हैं, खुद आप सीख रहे हैं या सीखा है आपने, तो फिर आप अपने ऊपर उस चीज़ को सुपर इम्पोज मत करो। ये जो सुपर इम्पोज कर रहे हैं, जो उसके ऊपर ढक रहे हैं आप किसी प्लॉट के ऊपर, किसी भी भवन के ऊपर, किसी भी फ्लैट के ऊपर, ये गलत कर रहे हैं आप। आपको वही जो 81 ग्रिड वाला फार्मूला था हमारा, उस फार्मूले को लेकर चलना है। आप किताबें कितनी उठाकर देख लो, जरूर उठा के देखना, आपके पास बुक्स होंगी बहुत सारी पड़ी हुई। किसी खास राइटर की तो मैं कह नहीं सकता किसने लिख दिया तो दूसरी बात है, अदरवाइज अगर आप उठा के देखें, जरूर उठा के देखना 50 किताबें, सबके अंदर आपको ग्रिड सिस्टम मिलेगा, 81 ग्रिड मिलेंगे आपको, और ये सब जो है बनाने का तरीका लिखा होगा। लेकिन ये तरीका जो है चक्कर बना के सेंटर में, ये तरीका आपको कहीं से भी नहीं मिलेगा। अब देखिए मैं चलते चलते वीडियो बनाई मैंने आपके लिए, जगाने के लिए आपको चलते चलते एक बार आपको फिर से हिला के आपको हिलाऊंगा। पहले मैं हिला, क्यों हिलाऊंगा? आप देखिए, एक जो है भूखंड मेरे पास है, मान लेता हूँ ये मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसकी जो प्रैक्टिकल है, मेरे सामने प्रैक्टिकल है कि 10 फीट बाई 200 फीट का प्लॉट उस दुकानदार का जो लोहे का काम करता है, चार पांच भाइयों ने आगे का बंटवारा किया, पीछे का भी किया, उसके बाद आगे वाली गली को पीछे जोड़ा तो उसने लंबी अपनी दुकान कर ली। तो वो जो उसकी दुकान लंबी हुई है साथियों, वो ये शेप बन गई, इसकी ये शेप बन गई दुकान की, आपको दिख रहा होगा। इसका साइज़ कितना है? इसका साइज़ ये जो है ये 10 फीट है, ठीक है, और जो इसकी साइड है ये इसकी जो है ये 200 फीट है। बिल्कुल लाइव केस है, ये प्रैक्टिकल केस है। यहाँ पर भी आ गए भाई साहब वही वाले जो चक्कर लेके आए थे, वो आके बोले कि सर देखिए मैं जो है ना इसको मैं अपना अभी आपको दिशाएं दिखाता हूँ कि इसमें जो है डायरेक्शन कैसे चलेंगी आपकी। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहाँ पर आके सेंटर में इसके अपना कंपास रख दिया। रखने के बाद वही गोल चक्कर बनाया और गोल चक्कर बनाने के बाद कहा कि सर आपका ये ईस्ट है, ये आपका साउथ है, ये आपका वेस्ट है और ये आपका, ये आपका नॉर्थ है। इस लंबे प्लॉट के ऊपर अगर वो व्यक्ति कहता है कि आपका जो इतना एरिया है, ये जो एरिया है आपका, अगर इस एरिया को वो ये कहते हैं कि ये एरिया आपका ये एरिया आपका साउथ-ईस्ट है, आग्नेय कोण बन गया आपका, ये आग्नेय कोण है, ये आपका नार्थ-वेस्ट वायु कोण है। जब साथियों ये वायु कोण है, ये अग्नि कोण है, तो ये क्या है? सोचिए ये क्या है? क्या ऐसा हो सकता है, क्या ऐसा हो सकता है कि इतनी थोड़ी सी जगह के अंदर, थोड़ी सी जगह में दो दिशाएं आ जाएं, थोड़ी दिशा में यहाँ, थोड़ी सी जगह में यहाँ पर दो दिशाएं आ जाएं? इस भवन को, इस प्लॉट को ऐसे नहीं बनाना चाहिए था, ये बहुत बड़ी गलती है इसका। अच्छा, आप सोचेंगे भारद्वाज जी आपने चलो अपनी बात तो कह दी, अब आप बताओ आप क्या करते? हाँ, मैं क्या करता बताता हूँ मैं आपको। जो ऐसे भूखंड होते हैं साथियों, ऐसे भूखंड में जो वास्तु की कैलकुलेशन होती हैं वो इस तरह से की जाती हैं।
देखिए फिर से वही प्लॉट बनाया मैंने जिसकी बात की थी अभी, वही प्लॉट फिर से बनाया। मैं कैसे करता इसे बता रहा हूँ आपको, ठीक है। मैं इस पर आप बताएं, मैं साथियों इसके ऊपर मैं पूरी सीरीज चलाऊंगा, मैं पूरी कई वीडियो बनाऊंगा, इसकी मैं अभी तैयारी कर रहा हूँ, मैं इसका कंटेंट बन जाएगा मेरे पास, मैं इस पर पूरी एक सीरीज चलाऊंगा, कई वीडियो बनाऊंगा इसके ऊपर और आपको सिखाऊंगा कि हर दिशा का क्षेत्रफल बराबर होना चाहिए, चाहे दिशा कितनी भी घूम जाए, नंबर एक। नंबर दो कि जितने भी देवी देवता होते हैं उन सब का निवास जो है जितना जितना होना चाहिए सबको एरिया बराबर मिल जाए, ना तो ग्रिड का एरिया कम हो, ना दिशा का कम हो, ना उप दिशा का कम हो। अब ये ये इसे कैसे करते हैं हम, देखिए कि मैं कैसे करता। वो जो देखा था ना सेंटर में, सेंटर में रख के जो कंपास देखा था, वो कंपास जो है वो दिशाएं गलत नहीं दिखा रहा था, दिशाएं बिल्कुल ठीक दिखा रहा था। वो तो करने वाले की गलती थी कि वो इन एरिया को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा था, कर ही नहीं सकता वो। और कभी-कभी तो अगर प्लॉट और लंबा होगा ना, कहीं अगर प्लॉट थोड़ा सा और लंबा होगा तो हो सकता है वो कहे जी देखो आपका ये नॉर्थ आ गया, यहाँ पर आपका ईस्ट आ गया, यहीं पर चिपका के चले आएंगे। जब ये नॉर्थ और ईस्ट होगा इसका मतलब क्या, ये ईशान कोण ये नहीं है। मैं ये करता, मेरे हिसाब से ये जो प्लॉट बनता है यहाँ पर मेरा ईस्ट आता, अगर मैं इसको चेक करता हूँ तो ये मेरा यहाँ पर मेरा ईस्ट आता है, पूरब दिशा आती है मेरी, ये ईस्ट आता। जब यहाँ पर ईस्ट आएगा तो यहाँ पे नॉर्थ आएगा, इधर यहाँ पे साउथ आएगा, यहाँ पर वेस्ट आ जाएगा। और जब हम फिर हम इसका निर्धारण करेंगे एरिया का साथियों, तब क्या होगा, तब उस केस में आपको जो दिशाएं मिलेंगी वो कुछ इस तरह से मिलेंगी। ये देखिए, एक ऐसे मिल जाएंगी और दूसरी जो है आपको जो लाइन मिलती है वो साथियों एक ऐसे मिलती है आपको, तो दूसरी जो आपको लाइन मिलती है वो वो आपको ऐसे मिलती। अब क्या हुआ, नाप लेना आप, ठीक है, इसका जो है आप मेजरमेंट कर लेना। अब आप इसका मेजरमेंट कर लेना। ये जो पूरा का पूरा एरिया है साथियों, ये अग्निकोण है और इस अग्निकोण में जो इंटेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा अग्निकोण की इंटेंसिटी यहाँ पर है। धीरे धीरे यहाँ पर इंटेंसिटी कम होती चली आएगी। इसको हम बोलेंगे साउथ साउथ ईस्ट, इसको हम बोलेंगे ईस्ट साउथ ईस्ट, इसको बोलेंगे हम साउथ ईस्ट यानी अग्निकोण। इसी तरह से अब ये जो क्षेत्रफल है ना, जितना एरिया है, जितना एरिया आप देख रहे हैं हर किसी का बराबर है। आप अगर ज्योमेट्री पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, आपने मैथमेटिक्स पढ़ी हुई है, तो आप देखेंगे, आप पाएंगे कि ये सबका एरिया बराबर आपको मिलेगा जितने भी हमने दिशाएं बनाई हैं।
मुझे लगता है कि आज मैंने इस वीडियो में थोड़ा सा लंबा तो चला, पर हाँ इस वीडियो में मैंने आपको जो है काफ़ी कुछ ऐसा बता दिया जो कि सोचने के लिए आप आज नहीं तो कल तो मजबूर हो ही जाते। जब क्लाइंट ही आपसे कहता है कि सर आप प्रूव कर दो, आपने दो जगह पर मेरी एक छोटी सी जगह पर दस फुट के अंदर आपने मेरी पूरी की पूरी दोनों दिशाएं आपने ठोक दी हैं, बाकी जगह का क्या हुआ, वो दिन आपके सामने ना आए। इसलिए आपके लिए सीखना ज़रूरी है। मैं आगे इस पर सीरीज चलाऊंगा पूरी, कई वीडियो बनेंगे इसके ऊपर। आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें और सीखें मुझसे। साथियों, जब हम अपने आप को अकलमंद समझते हैं तो कोई गलती नहीं करते, लेकिन जब सामने वाले को बेवकूफ़ समझते हैं ना तो बहुत बड़ी गलती करते हैं। साथियों, क्लाइंट बेवकूफ़ नहीं है। जो कस्टमर आपको बुला रहा है, जो आपसे एडवाइस लेना चाहता है, उसने खूब झक मार ली है, उसने कम से कम दस बीस पचास वीडियो देख ली हैं पहले से, काफ़ी जानता है वास्तु के बारे में। ऐसा नहीं कि रात को अचानक उसको सपना आया कि वास्तु वाले को बुला लूँ मैं और उसने बुला लिया कल आपको, ऐसा नहीं है। वो जानता है वास्तु के बारे में। और कभी-कभी तो क्लाइंट इतना ज़बरदस्त नॉलेज वाला होता है कि हम समझते हैं कि यार ये वास्तु वाला है कि मैं वास्तु वाला हूँ। बहुत अच्छी नॉलेज, भारत का ज्ञान सबके पास होना चाहिए। मैं कामना करता हूँ हर किसी के पास, बच्चे से बड़े तक ये वास्तु का ज्ञान पहुँचे, लेकिन सही पहुँचे, गलत ना पहुँचे। यही मैसेज मैंने देना था आज के इस वीडियो में। मैंने आपको कुछ सोचने के लिए मजबूर कर दिया, होमवर्क दे दिया, सोचना, इसको एनालाइज करना और ये देखना कि ठीक क्या गलत क्या। अगला वीडियो फिर से आपके सामने आएगा, एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा और उस पर बात करेंगे Vastu Shastra की अनसुलझी पहेलियाँ। यही सुलझाता हूँ मैं। अगले वीडियो पर फिर से आपसे मिलता हूँ, तब तक के लिए दें मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.